प्रणाम सुंदर साथ जी पिछली वीडियो में हमने प्रकरण शाथ का पाठ किया जिसमें हमने गोपियों के श्रिनगार का वरणन किया तो आज हम आगे का प्रकरण का पाठ करेंगे जिसमें श्री राज जी के श्रिनगार का वरणन है श्री राज जी नो श्रिंगार पहलो श्रिंगार की दो मारे वाले जीए तेहनो ते वर्णवों लवलेश पचे सम्वाद वाला जी साथनो ते मारी बूद सारू कहेस योग माया के मंडल में प्रियतम श्री कृष्ण ने सर्वप्रतम अलोकिक श्रिंगार दारण किया इंद्रावती कहिती है कि इसका थोड़ा सा वर्णन करने के उपरांत प्रियतम तथा सुंदर साथ के बीच हुई पारस परिक प्रेम सम्वाद का वर्णन भी में अपने बुद्धी के अनुसार करूंगे सोभारे मारा श्यामतनी सक्खी केनी पेरे वर्ण हुँ एह सब्दातीत मारा वाला जीनी सोभा मारी जीब्या आनी देह हे सक्ख्यों मेरे श्याम शुंदर श्री कृष्ण की सोभा का वर्णन की स्प्रकार करूं मेरे प्राणादार प्रियतम की सोभा सब्दातीत है मेरी यह जीबा तो माया वी देह का ही भाग है चरण तना अंगूठा कोमल नक हीरा तना जलकार रंग तो जोई जोई मोही है पासे कोमल आंगलियो सार श्री राज जी के चरण कमल का अंगूठा कोमल है तथा उसके नक हीरे की बादी तेजस्वी आभा से चमक रहे है चरणों की सुंदर्ता और रंग को देख कर मन मोहित होता है उस अंगूठे के पास की चारों उंगलियां कोमल और श्रेष्ट है फणा नसो अने कांकसा अती रंग घनूरे सोहाय जीब ठकी अलगा नव कीजे राखिये चरण चीत माय चरण के आगे का वो उपर का भाग चरणों की नसों और अंगलियों के बीच का भाग ये सभी अत्यंत मोहक रंग के हैं और सोभा दे रहे हैं इन चरणों को अपने प्राणों से कभी भी अलग ना करें उने चित में ही धारण करना चाहिए चरण तले पदम नी रेखा करेते अती जलकार पानी लांक लाल रंग सोभे इंद्रावती निर्खे करार चरण के नीचे के भाग में अर्थात तलवे में पदम यानी कमल आकार की रेखा है वह अत्यंत स्तेजो मई हो के चमक रही है चरणों का पानी और लांक लाल रंग से सोभाय मान है इंद्रावती उने देखकर अत्यंत आनंदित होती है टांकन घूटी ने कांडा को मल कांबी कडला बाजे रसाल गुगरडी घम घम स्वर पूरे माहें जांजर तनों जमकार चरणों की एडी के उपर का भाग घूटी और कलाईया अत्यंत को मल है इन पर कड़ी और नुपुर पहने हुए हैं जो रसमें एवं मदुर ध्वनी करते हैं उनमें लगी हुई गुगरियां गमक गमक द्वनी द्वारा जन जना रही हैं कांबी कडला जुगते जडियां सात बानी नंग सार लाल पाना हीरा माने कर नीलवी कुंदन मामोती जलकार उन्होंने पहने हुए नुपूर और कड़े में सात प्रकार के सुंदर रतन बड़ी कुसलता से जड़े गए हैं सोने में जड़े हुए लाल पन्ना हीरा मानेक नीलमने और मोती ये सब प्रकाशमान हो रहे हैं जांजरिया जड़ाव जुगतना करकरिया सोम भंत गुघरडी करड़ा जड़तरमा जलहल हैम करंत पाव में पहनी हुई चांजरी भूशन बड़ी कुसलता से जड़ी हुई है उनके अंत भाग में कुरदे हुए सोने के चोटे चोटे दाने सुसोपित हो रहे हैं तथा सोने में लगी हुई हुगरिया और रतन कणिकाएं जगमगा रही है कनकतना वाला माहें गठिया निर्मलना का जलकत जांजरीया मां जुगते जडिया भली पेरे माहें भलंत सोने के तार में घुगरी पिरोई गई है उनके चिद्र अत्यंत चमक रहे हैं विशेश युकती द्वारा उन्हें इस प्रकार जड़ा गया है कि परस पर मेल सुन्दर लगता है पिंडी उपर पायचा निजीनी कुरली जलवार के सरीये रंग सूथनी इंद्रावती निर्खे करार प्रियतम श्री कुष्ण के पाउं की पिंडलियों पर तारण किये हुए पायचा भूशन की भाती नीचे वाले बाग पर छोटी छोटी बूटियां काड़ी गई है सूथनी यानि पायजामा केसरी रंग की है इंद्रावती इसे देख कर आनंदित हो रही है प्रणाम जी